अगर आप में है एक्स फैक्टर तो हो जाइए तैयार मशहूर होने के लिए। जल्द आ रहा है जीएमटी शो स्टॉपर।
तो अब सवाल यही आ जाता है कि 500वें मैच में 100 आ रहा है कि नहीं आ रहा?
इस मैच में मुझे लगता है मुमकिन है सौ आना, क्योंकि कंडीशंस, हालात सब बदल गए हैं।
हम्म।
पिछला मैच हुआ डोमिनिका में, वहां विराट इसलिए ऐसा खेले क्योंकि अगर आप पूरी इंडियन टीम देखो यशस्वी और रोहित को छोड़ के, I don't think मुझे याद आता है कि डेढ़ सौ ओवर भारतीय टीम खेली हो और चार सौ रन बनाए हो। डेढ़ सौ अगर ओवर खेलेगी टीम तो पाँच सौ के करीब तो लगा ही देती है, साढ़े चार सौ जो भी है, चार सौ रन बनाए।
साढ़े पांच सौ, छह सौ, बिल्कुल।
तो ऐसी कंडीशंस तो भारतीय टीम के लिए भी मुश्किल थी। वो तो चलो दो बल्लेबाज ऐसे आए जिन्होंने ऊपर रन बना दिए।
हम्म।
पोर्ट ऑफ स्पेन मुझे लगता है कि जो उनकी बैटिंग है उनको सूट करता है। I think बहुत अच्छी बैटिंग विकेट होनी चाहिए यहाँ पे। हालांकि कहते हैं कि यहाँ पर भी स्पिन स्पिन गेंदबाजों को मदद मिलती है, लेकिन उसी दिन मैं कर्टली एम्ब्रोस को सुन रहा था तो उनसे पूछा गया भाई अगला मैच पोर्ट ऑफ स्पेन में है।
हम्म। उन्होंने कहा कि मैंने भी वहां पे काफी कुछ किया हुआ है।
नहीं, उन्होंने कहा नहीं, फिर उनको बोला पोर्ट ऑफ स्पेन में आपने तो बड़ी विकेटें निकाली है वहां पे।
उनके साथ को कमेंटेटर थे, आ, मैं भूल रहा हूं, तो उन्होंने पूछा कौन सा मैच आपको याद आता है? I think आपने भी वही कमेंट्री सुनी होगी।
हाँ नहीं, ये वाला मुझे ये, कौन सा मैच का नहीं याद आया।
अच्छा।
उन्होंने ये कहा कि भाई आपने वहां बहुत अच्छी गेंदबाजी करी है, बहुत विकेटें ली हैं। तो कहते हैं हाँ मैंने विकेटें तो ली हैं, पर जो हमारे आजकल क्रिकेट एक्सपर्ट्स हैं ना, जो बहुत लोग हैं, वो कहते हैं पोर्ट ऑफ स्पेन जो है वो स्पिन गेंदबाजों के लिए बहुत अच्छा होता है। तो मैं अक्सर ये सुनता था, क्योंकि जब वो खेलते थे वो बात तो करते नहीं थे, तो उनका अक्सर मैं सुनता था। फिर मैं अपने आप से सोचता था, क्योंकि मेरा रिकॉर्ड वहाँ इतना अच्छा है, मैं अपने आप से सोचता था या तो मुझे क्रिकेट का कुछ पता नहीं, या फिर मैं स्पिन गेंदबाजी हूँ, <laughs> मतलब मेरे में रफ्तार ही नहीं है।
हम्म। हालांकि शुरू से ये था कि ये और ये साठ के दशक से था कि जो ट्रिनिडाड पोर्ट ऑफ स्पेन, ये जो मैदान है क्वींस पार्क ओवल जिसे कहा जाता है, ये ट्रेडिशनली थोड़ा स्लोइश साइड पे होता था, मतलब थोड़ा स्लो विकेट था बाकी कंपैरिजन में जमैका से या फिर आप बारबाडोस से कर लो या बाद में एंटीगा से कर लो, तो स्लोइश थोड़ी विकेट होती थी, बॉल थोड़ा फंसता था, इतना खराब नहीं जितना डोमिनिका में था। और स्पिनरों ने क्योंकि यहाँ पे विकेटें ली हैं, यहाँ पर सोनी रामादीन जो फिफ्टी सिक्सटीज में वेस्ट इंडीज के, उनकी विकेटें थी, लांस गिब्स ने विकेटें ली, गैरी सोबर्स ने स्पिन डाल के विकेटें ली हैं, और फिर इंडियन स्पिनर्स ने वहां पे विकेटें ली हैं, तो लोग शायद इसलिए कहते होंगे
पुराने, हाँ, या मुझे ये भी लगता है क्योंकि आपने सही कहा, उस वक्त तुलना में ये एक बैटिंग विकेट भी थी, मतलब यहाँ रन भी बनते थे।
उस वक्त, उस वक्त बिल्कुल।
तो अगर क्योंकि सबाइना पार्क इतना तेज होता था, बारबाडोस इतना तेज होता था, तो आपको लगता था अरे एक ऐसा मैदान आया जहाँ शायद इंडियन खिलाड़ियों को लगता था चलो हम यहाँ कुछ रन बना रहे थे।
हम्म
तो उसको देखते हुए मुझे लगता है विराट कोहली रन बनाएंगे। लेकिन आ, मतलब उनकी जो जर्नी अगर आप देखें, I don't think बहुत लोगों ने ये देखा होगा। भाई सब सचिन तेंदुलकर के साथ आज तुलना हो रही है, हम्म। लेकिन सचिन तेंदुलकर जब चौदह साल के थे, पंद्रह साल के थे, सबने कहा था भाई ये आदमी जो है जाके बहुत बड़ा सितारा बनेगा। रोहित शर्मा के बारे में भी जब वो बहुत यंग टैलेंटेड प्लेयर थे, लोग देख के कहते थे यार ये जाके बड़ा बैट्समैन बनेगा। Virat Kohli थोड़े अंडर द रडार थे कभी, मतलब आपने ये कई लोगों ने कहा कि वो जाके इंडिया के लिए खेलेंगे, रन बनाएंगे, बट I don't think किसी ने उस वक्त देख के ये कहा होगा, अंडर 19 में भी मैंने उनको देखा कि ये कहा होगा कि यार ये 500 मैच खेलेगा, you know एक समय पिचहत्तर उसके सौ होंगे अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में।
टैलेंट था लेकिन लॉन्जिविटी नहीं पता थी, क्योंकि लंबा खेलने के लिए ना सबसे बड़ी चीज होती है डिसिप्लिन। और कल मैं राहुल द्रविड़ का वो बयान देख रहा था जो उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा। आइए आइए सर, thank you, चाय आई है जी हमारे लिए, क्योंकि आज बड़ी लंबी रात होगी ना, आज ढाई बजे तक मैच चलता है। Thank you. तो हम स्पोर्ट्स तक और स्पोर्ट्स टुडे पे लाइव रहते हैं सुबह के तीन बजे तक। तो राहुल द्रविड़ ने बड़ी अच्छी बात बोली। राहुल ने कहा जब ये विराट इंटरनेशनल क्रिकेट में आए थे तो मैं इतना ध्यान नहीं था, क्योंकि मेरा मेरी क्रिकेट टुवर्ड्स the end थी एंड I was मैं अपनी गेम पे था। कहते बाद में जब मेरी गेम खत्म हुई और विराट विराट बने तो मैंने बाहर से देखा। कहते लेकिन जब मैं अंदर आया हूं अब तो मुझे अंदाजा हुआ है कि विराट की जो तपस्या है, उनकी जिंदगी की जो सैक्रिफाइसेस हैं, जो उन्होंने अपनी गेम के लिए, अपनी फिटनेस के लिए की हैं, तो कहते वो रन बने ना बने, लेकिन अंदर आके पता चलता है कि क्रिकेट उनकी जिंदगी के लिए क्या मायने रखती है।
I think उन्होंने बाद में जाके, जैसे आप सही कह रहे हो, towards the end of his career दो हज़ार बारह में उनका एक बयान आया था कि ये जो खिलाड़ी है ना ये बहुत लंबा खेलेगा, इसके ढेर सारे टेस्ट में रन आएंगे। This is towards the end, शायद जब उनको लगा होगा, हाँ, तब उन्होंने शायद वो देखा होगा उनमें कि इस खिलाड़ी में वो चीज़ है।
2012 ऑस्ट्रेलिया वाला,
और आपने तपस्या के बारे में बात की, मैं वही कहता हूँ, देखें आ, उस खिलाड़ी में इतनी भूख थी, जब उनका बुरा दौर चल रहा था, हम लोग सब बैठ के दिन रात बातें करते तो सोचो उसके जहन में क्या चलता होगा, अलग अलग चीजें उन्होंने ट्राई की,
नहीं नहीं मैं तो कहता हूं कोई कोई और हो छोड़ के चले जाए, कोई भी हो छोड़ के चले जाए।
क्या पता उनकी कप्तानी उन्होंने बीच में इसलिए छोड़ी हो कि भाई इतनी बातें हो रही हैं, इतना फॉर्म को लेकर सब हटाओ। मेरी जो बचपन में मैं जब खेलता था तो शायद उनकी ड्रीम ये नहीं थी कि मैं कप्तानी करूंगा, उनकी शायद ड्रीम ये थी कि मैं बैटिंग करूंगा, मैं ढेर सारे रन बनाऊंगा, मैं इतने हंड्रेड्स बनाऊंगा, इस इस देश में रन बनाऊंगा। शायद वहीं पे उन्होंने थोड़ा सोचा कि नहीं यार मेरी एक्चुअल गोल क्या है, ग्रोथ क्या है।
दूसरी बात यह भी है निखिल, ठीक है उस वक्त इंडिया प्रिपेयर्ड नहीं था, हिंदुस्तान की क्रिकेट प्रिपेयर्ड नहीं थी विराट की कप्तानी छोड़ने के लिए, ना तो टी ट्वेंटी और ना ही टेस्ट मैचेस। खैर वो छोड़ गए, but I think 68 test matches as captain. कप्तानी में यार एक शेल्फ लाइफ लेके आती है। आप चार साल कर सकते हो, छह साल कर सकते हो, उसके बाद क्या होता है ना, आपके आइडियाज भी कभी कभी स्टेल हो जाते हैं, प्लस आप थक भी जाते हो, आप जहनी तौर पे थक जाते हो।
बट विराट the टेस्ट कैप्टन आपको लगा कभी थक गए हैं या उनके नीचे रिजल्ट नहीं आ रहे?
नहीं, आपने कहा ना कि वो उन्होंने छोड़ा, अब छोड़ने में अब जो भी वजहें थी, वो उस वक्त रन ना आना थी या जो टीम के इर्द गिर्द पेरिफेरियल जो बातें होती थी, बीसीसीआई, सेलेक्टर्स, कप्तानी, टीम मैनेजमेंट, जो भी बातें थी, तो मैं वही कहता हूँ कभी कभी ना पेरिफेरियल बातें भी आपको आके तंग कर जाती हैं।
हम्म।
तो वो लीडरशिप में ना, वो धोनी के साथ भी हुआ था by the way, towards the later half, ऐसा धोनी को देख के भी लगता था कि यार he is running out of ideas now, शायद वो स्टेल हो गए हैं अब, तो विराट आए फ्रेश। तो कभी कभी क्या होता है ना, हम उस चीज को नहीं छोड़ते हैं, बट ये है कि आज शायद विराट को सत्तर परसेंट वो जो इश्यूज और प्रॉब्लम्स होते हैं जो कप्तानी लेके आती, वो सोचना भी नहीं पड़ता होगा। एटलीस्ट वो अपनी गेम पर, सिर्फ अपनी गेम पर रह सकते हैं। हालांकि ये नहीं कि वो टीम की बड़ी बड़ी कॉल्स में हिस्सेदार नहीं होंगे, उनसे पूछा जाए या वो पार्टिसिपेट करते हैं। I think he somebody जो कि प्रोएक्टिव है, रिएक्टिव नहीं है कि खुद से जाके भी वो कर सकते हैं। मुझे लगता है कि अगर उनके रन्स आने शुरू हो गए, इस साल उनके रन्स आए, अहमदाबाद में सौ आया, हाँ, और हाँ यहां पे एक आया, ये पारी आई, उस तरह से नहीं आई।
एक सौ है ना पर टेस्ट क्रिकेट में।
और मेरा ये मानना है कि अगर उस तरह से उनके रन्स आने शुरू हो गए तो Virat could be at ease with his game. हो सकता है फिर वो इस हाफ को इतना एंजॉय करें कि जो आप कह रहे हैं सौ सौ, हो सकता है सौ सौ भी हो जाए।
वो ना मुझे एक चीज पता नहीं, वो तो Virat is the best जज, लेकिन कुछ भी आप कहो, और अगर आपको थोड़ा ये एक चीज याद हो, जब हम उनको ब्रीफली मिले थे यूएई में, दुबई में जब उनसे मिले थे, थोड़ी जो बात हुई थी, तो एक कुछ चीज़ हमने फिटनेस को लेकर और कैसे वो चीज़ें करते हैं तो बात की, तो उन्होंने एक चीज़ बड़ी इंटरेस्टिंग कही थी जब हमने बात किया ना कि सचिन की तुलना करी थी वो, तो उन्होंने कहा था कि देखिए उस वक्त ना तीनों फॉर्मेट नहीं होते थे और इतना क्रिकेट नहीं होता था। तो मुझे कहीं ना कहीं ये लगता है कि आप जो कह रहे हो ना रन अगर आए हैं उनके, अगर आने हैं तो उनको कुछ ना कुछ कोई फॉर्मेट छोड़ना पड़ेगा। रवि शास्त्री ने भी बात की। अब कई लोग कहेंगे कि आप चलिए टी ट्वेंटी तो खेल ही नहीं रहे, हालांकि जितना हमें समझ में आ रहा है उनके जहन में यह है कि मैंने खेलना है। भाई एक खिलाड़ी तो भूखा होता है, एक बैट्समैन तो भूखा होता है ना, उसको रन बनाने हैं, चाहे वो टी ट्वेंटी के लिए वनडे टेस्ट, लेकिन उनको शायद ये चीज नहीं रियलाइज हो रही, बाकी चीजें तो रियलाइज हो रही है कि अगर उनको ढेर सारे रन बनाने, I don't think it's humanly possible कि आप टेस्ट क्रिकेट में भी वो मास्टरी ले आए, खासतौर पे जब आपके रिफ्लेक्सेस थोड़े आधा इंच, एक सेक, सेकेंड या कुछ भी, हाँ वही आई साइट माइक्रो सेकेंड कम हो रही है।
रिफ्लेक्सेस और आईसाइट, आईसाइट
टेस्ट में भी रन बनाए, वनडे में भी रन बनाए, और फिर टी ट्वेंटी में रन की बात नहीं, अब तो टी ट्वेंटी में स्ट्राइक रेट की भी बात होने लगी ना।
रन तो आपको पूछता नहीं, अब तो किस तरह से और किस पेस में, पता क्या है निखिल, फिर वही बात आ जाती है कि एक और वर्ल्ड टी ट्वेंटी, एक और वर्ल्ड कप।
तो मैं कह रहा हूं ये सब इतनी डिमांड्स हैं वो फुलफिल नहीं कर सकता है।
और uh, मुझे लगता है कि जो आपने बात की, अगर आप इसको ओपन एंडेड छोड़ेंगे ना, कहते हैं कि जिंदगी में सबसे जो खराब प्यार होता है वो होता है आ, क्या कहते हैं जिसकी वो ना हो फुलफिलमेंट ना हो वन साइडेड। सिमिलरली अगर विराट के ही माइंड में रहा या रोहित के ही माइंड में रहा कि अगले साल मैं वर्ल्ड टी ट्वेंटी खेल सकता हूं और टीम अलग सोच रही हो तो दैट कैन बी किलिंग. इसीलिए मुझे लगता है कि अजीत अगरकर का इस टेस्ट मैच के बाद जो वेस्ट इंडीज का दौरा है, जहां पे I am sure Ajit Agarkar को तीन चीजें देखनी है ना, तीन स्टेक होल्डर्स डिफरेंट डिफरेंट, एक Rohit Sharma, Rahul Dravid, Ajit Agarkar test cricket, Rahul Dravid, Rohit Sharma, Ajit Agarkar world cup 50 over का, एंड राहुल द्रविड़ शायद इतना नहीं, लेकिन Hardik Pandya, Ajit Agarkar, maybe Rahul Dravid, maybe Rohit Sharma, maybe Virat Kohli, ये बैठ के उन दोनों को भी शायद मुझे लगता है कि ये बताया जा सकता है इस बार कि you been great players, T twenty में हमारी सोच ये है। लेकिन अगर आप उसको ओपन एंडेड छोड़ देंगे, उसका फायदा भी है, उसका नुकसान भी है। ओपन एंडेड में क्या होता है, लास्ट तक, लास्ट तक जब रहता है ना, जो खेल रहे होते हैं वो भी सेफ नहीं महसूस करते।
नुकसान है,
और
फायदा क्या है? नुकसान ही नुकसान है।
नहीं, फायदा यह है कि कल को आपको लगे अगले साल कि भाई बड़ी जबरदस्त फॉर्म में है और आपकी टी ट्वेंटी के लड़के चल नहीं रहे हैं, तो आपका चलो आओ प्लीज सेव अस।
नहीं, ये तो आपने जैसे टेस्ट क्रिकेट में हुआ, अजिंक्य रहाणे, चेतेश्वर पुजारा के साथ कहीं ना कहीं ऐसे लगा आप मूव ऑन कर गए हो, लेकिन आपको जरूरत पड़ी तो आप वापस चले गए थे। वो खिलाड़ी तो खुश होगा ही।
मैं इसीलिए कह रहा हूं
नहीं, मैं कह रहा हूँ आई आई थिंक फायदा ही है अगर आप ये बात करते हो। हालांकि मुझे ये कई बार थोड़ा अटपटा लगता है, क्या अगर ऐसी मीटिंग होगी तो चलिए अजीत अगरकर की बात करना तो बनता है, नहीं नहीं उनकी बात करना बनता है, राहुल द्रविड़ भी अगर हैं उनकी बात करना बनता है।
होगी। आई थिंक टी ट्वेंटी में Hardik Pandya will be the most important stakeholder
क्या हार्दिक पांड्या से पूछा जाएगा, वो बोलेंगे ये चीज? पर क्या वो बोल सकते हैं?
as of now. Ajit Agarkar का बोलना इतना नहीं मायने रखेगा,
करेक्ट, बट क्या वो बोल सकते हैं? ये आ, आ, आप बैठे हैं रोहित शर्मा, आप बैठे हैं Virat Kohli की, यार मैं अपनी टीम यहां देखता हूं,
क्यों नहीं, why not? अगर वो टीम मीटिंग में, अगर वो वर्ल्ड कप की टीम मीटिंग में बोल सकते हैं सारी टीम को कि यार ऊपर से आप स्लो बैटिंग करके आते हो, हमें नीचे फंसवा देते हो।
वो या हीट ऑफ द मोमेंट, क्या मैच चल रहा है, आप हार के आए हो, गुस्से में आपने एक दिन पहले आपने कह दिया यार ये क्या है, हाँ
नहीं, मैं ये नहीं कह रहा हूं कि हार्दिक ऐसा कन्फ्रंट इनको करें या कुछ हो, बट अगर आप हिंदुस्तान की कप्तानी निखिल कर रहे हो, सो आपको कहीं पर अगर बुरा बनना पड़े, सो बी इट.
वो
मुझे मुझे जो ये जो इन्होंने टीम चुनी टी ट्वेंटी की इस नए पैनल ने आके, मतलब अजीत अगरकर भी थे जिसमें, एक चीज बस पसंद आई, प्लेयर्स तो चलो ठीक है यार, इसको लिया उसको नहीं लिया वो तो चलता रहेगा, कि इन्होंने सिर्फ पंद्रह खिलाड़ी चुने। नॉर्मली होता है ना सोलह रख दो यार, चल सत्रह डाल दो, चल अठारह कर दो। जब आप कप्तान और चीफ सेलेक्टर ने डिसाइड किया कि पंद्रह ही होंगे, मुझे वो ब्रेव कॉल लगी।
वो बहुत ब्रेव कॉल लगी और वो शायद उसमें किसी को बाहर करके उसको ऑफेंड करना, नाराज करना इतनी बड़ी बात नहीं थी, क्योंकि बड़ा नाम नहीं रहा होगा। But it is just a beginning, मेरा ये मानना है।
नहीं, अजीत अगरकर तो ऐसी टफ कॉल्स मुझे लगता है आगे भी लेंगे, हो सकता है वो भी एक रोल निभाए जो आप ये कह रहे हैं मीटिंग जो करोगे उसमें।
यार आपको आपको देखो क्लैरिटी तो आपको चाहिए ना। और अगर हार्दिक पांड्या को लगता है कि नहीं भाई, मैं विराट, रोहित और राहुल इन तीनों के बिना या इन दो के बिना या एक के बिना टी ट्वेंटी नहीं खेलूंगा, तो भाई that also needs to be respected. अगर हार्दिक कहेंगे नहीं यार मुझे विराट भाई चाहिए नंबर तीन पे चाहिए, तो फिर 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 आप उनको वो मत डालिए कि यार देखेंगे ये आईपीएल में क्या करते हैं।
बट वही निजी तौर पे, क्योंकि हमने विराट की बात की, मुझे लगता है निजी तौर पर उनको बतौर बल्लेबाज नुकसान होगा। हर चीज आप हर फॉर्मेट को अपनी गेम को उस तरह नहीं ढाल सकते और उतना सक्सेसफुल नहीं हो सकते।
मैं तो कह, मैं यही तो आपको कह रहा हूं
तो मैं कह रहा हूं वही चीज अगर वो खुद सोचे, मैं कह रहा हूं बाकी चीजें छोड़ दे।
सर, जिंदगी में क्लोजर, जिंदगी में कहते हैं ना क्लोजर होना बड़ा जरूरी है। आपको दो दिन, चार दिन, छह दिन बुरा लगता है, लेकिन आपको फिर पता चल जाता है। सो, जो अब मैंने बोला ना नुकसान, नुकसान ये है कि आप आधा छोड़ के आ जाओ बात को कि चलो अगले साल अप्रैल में देखेंगे। विराट का भी उसमें हो सकता है कि you know आप जहनी तौर पर घूमते रहते हो, फिर कोई टीम में एक आधा यंगस्टर जो तीन नंबर खेल रहा होगा उसको भी जहनी तौर पर घूम रहा होगा, यार मैं क्या करूं, क्या करूं, क्या करूं, क्या करूं।
नहीं कह रहा हूं उनकी कॉल हो ही ना, मैं, मैं वही कह रहा हूं, मैं अगर Virat Kohli हूं कहीं ना कहीं, क्योंकि वो इतना सोचते हैं अपनी गेम के बारे में, उन्होंने ब्रेक लिया, सोचा बैटिंग कैसे सुधारूं, वो ये कॉल ले ले भाई, आपको वो मझधार में छोड़ना ही नहीं है, आपको वेट ही नहीं करना है ये कोई मीटिंग की, आप खुद लेना।
बट उन्होंने अभी ऑफिशियली तो बोला नहीं है कुछ।
मैं कह रहा हूं,
एक ऑफिशियल बयान आया था कप्तान का, रोहित का,
मैं कह रहा हूं टीम छोड़ो, आप अपना सोचो। आपने कप्तानी छोड़ी क्योंकि आपने सोचा भी मैंने बैटिंग करनी है, मैंने रन बनाए। मैं कह रहा हूं आप अपना अगर सोचोगे,
अपने। अच्छा, आप अपने आज सोच के क्या करो, सपोज मैंने आज डिसाइड कर लिया, मैं अनाउंस कर दूं, मेरा वैल्यू नहीं नीचे जाएगी आईपीएल में,
मैं कर दूंगा बिल्कुल। नहीं, मैं अगर चले ऑफिशियली ना भी अनाउंस करूं, वैल्यू क्या नीचे जाएगी, वहां तो मैं अवेलेबल हुई, वहां अगर मैं रन बना रहा हूं तो ठीक है।
फिर भी फिर भी
मैं ये कहूं या सिलेक्टर से बात करूं कि भाई मैंने टेस्ट ग्रेड, मेरे को लगता है मैं काफी चीजें अचीव कर सकता हूं, वनडे वर्ल्ड कप है मैं अचीव कर सकता हूं, हो सकता हूं एक वर्ल्ड कप और भी मैं अचीव करना चाहूं, ये मेरे फोकस एरियाज हैं, इससे मेरी गेम भी बेटर होगी, मैं इनको फोकस करके इसमें रन बना के बहुत सक्सेसफुल भी हो सकता हूं। अगर मैं हर जगह सक्सेसफुल होने की कोशिश करूंगा, अपनी गेम को उस तरह ढालने की कोशिश करूंगा, तो ना इधर मैं सक्सेसफुल हो पाऊंगा ना उधर। मैं कह रहा हूं कहीं तो आप बैठ के सोचोगे ना भाई मैं अपना फोकस, भाई आदमी तो वही है, टैलेंट तो उतना ही है, गेम तो उतनी है, और आप जैसे एज कर रहे हो टाइम लग रहा है, कहां मैं अपनी एनर्जी सबसे ज्यादा यूज करूं ताकि मैं वो चीजों में याद रखा जाऊं, ताकि मैं उसमें ढेर सारे रन बनाऊं। मैं उनकी जगह हूं तो ऐसे सोचूं।
मुझे लगता है आपकी बात तो सही है, आइडियली, बट हम लोग आइडियल दुनिया में रहते नहीं और किसी को ये बताना आई थिंक अच्छा लगता है, बट खुद से समझना वो I think is the most.
और उन्होंने खुद से समझा था ना मेरे को ब्रेक चाहिए और ब्रेक से मैं रिफ्रेश होऊंगा, हुए भी तो खुद से सोचा।
वो डिफरेंट चीज है। ब्रेक लेना इज डिफरेंट, ब्रेक इज छुट्टी,
छुट्टी आसान नहीं होती जब आपकी सीरीज होती है, यार मैं जाके खेलूं, सब खेल रहे हैं।
हल्की सीरीज, हल्की सीरीज, क्योंकि आप लॉन्जिविटी आप बढ़ा रहे हो अपना, आप बढ़ा रहे हो ना, मियाद बढ़ा रहे हो आप, अच्छा कर रहे हो आप।
अच्छा,
आप रात को क्यों सोते हो आप? आप 24 घंटे क्यों नहीं काम करते हो? आपको 6, 8, 10 घंटे की नींद चाहिए क्योंकि आप मियाद बढ़ाते हो अपने काम की। आप लगातार काम करना शुरू कर दो तो आप नहीं कर सकते, आपको ब्रेक लेनी पड़ती है।
तो ये भी तो ये भी तो नींद हुई ना। आप सोचो इस फॉर्मेट में सो जाता हूं, मतलब इतनी नींद है ताकि मैं अपनी।
नहीं, उनको ये तय करना है कि हर रोज की नींद या फिर मुझे सैटरडे संडे ऑफ भी लेना है, उनको ये देखना है। मैच से जुड़े आपके हर सवाल का हम देंगे जवाब। जानने के लिए हर update, live analysis, special interviews, download कीजिए स्पोर्ट्स तक ऐप।